तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि मालदीव के अंदर चाइना के कठपुतली सरकार आने के बाद भारत और मालदीव के बीच में थोड़ा डिस्टेंस आया है। हालांकि दोस्तों, ये डिस्टेंस भारत की तरफ से पैदा नहीं किया गया है, बल्कि मालदीव के सरकार के तरफ से पैदा किया गया है और चाइना को खुश करने के लिए मालदीव के द्वारा भारत की तरफ से दिया हुआ हेलीकॉप्टर और एयरक्राफ्टों को मेंटेन करने के लिए जो ट्रूप्स भेजा गया है उसे भी विड्रॉल करने को कह दिया गया। वहीं पे दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक अब मालदीव की तरफ से टर्की के साथ भी अपने टींगे बढ़ाया जा रहा है और भारत के हेलीकॉप्टर और एयरक्राफ्टों को हटाने के लिए मालदीव की तरफ से टर्की से अनमैन एरियल व्हीकल मतलब bayraktar tb2 जैसे ड्रोनों को भी हासिल किया जा रहा है। अब दोस्तों, देखा जाए तो भारत की तरफ से मालदीव को जिन एयरक्राफ्ट और हेलीकॉप्टरों का सप्लाई किया गया है उनमें डॉर्नियर Do-228 जैसे लाइट यूटिलिटी एयरक्राफ्ट और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर है। और मालदीव और टर्की का कहना यह है कि bayraktar tb2 जैसे जो ड्रोन है वो स्ट्रेटेजिकली इन हेलीकॉप्टर और एयरक्राफ्टों से बेहतर है। पर वहीं पे दोस्तों, आप लोगों को ये भी बता दूं कि अब मालदीव के अंदर ही इसे लेके कंसर्न पैदा हो रहा है और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि जो भारत के द्वारा दिया हुआ एयरक्राफ्ट और हेलीकॉप्टर मालदीव के लिए कर सकता है वो काम टर्की के bayraktar tb2 drone कभी नहीं कर सकता। इवन दोस्तों, कुछ रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि जिस मालदीव का मदद भारत के द्वारा दशकों से किया जा रहा है वही मालदीव के सरकार चाइना के इन्फ्लुएंस में आके अब अपने डिफेंस और सिक्योरिटी के रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए टर्किश और चाइनीज हथियारों के तरफ आगे बढ़ रहा है। जबकि एक्सपर्टों का मानना यह है कि अगर भारतीय हथियार या भारतीय इक्विपमेंटों को रिप्लेस करने के लिए मालदीव ऐसा कोई सोच विचार रखता है तो ये किसी भी तरीके से मालदीव के लिए फायदेमंद नहीं होगा और ये इवन मालदीव के जरूरतों को भी किसी भी तरीके से पूरा नहीं कर सकेगा। अब दोस्तों, भारत की तरफ से मालदीव को जो डॉर्नियर एयरक्राफ्ट दिया गया है असल में ये एक तरीके के multi role light capability aircraft है जो कि कई तरीके के मिशंस को अंजाम दे सकता है, जैसे कि maritime patrol, surveillance, cargo transportation, even medical evacuation. और मालदीव जैसे देश जो कि छोटे छोटे आइलैंड में बिखरा हुआ है उसके लिए ऐसे जो एयरक्राफ्ट है ये काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस तरीके के एयरक्राफ्टों से जहां पे इन आइलैंडों को कनेक्ट रखा जा सकता है तो वहीं पे चारों तरफ से इंडियन ओशन से घिरा हुआ आइलैंड नेशन के आसपास घटने वाले चीजों के ऊपर ये जो एयरक्राफ्ट है ये निगरानी भी रख सकता है और सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशंस को भी अंजाम दे सकता है, जो कि समुद्र से घिरे हुए आइलैंड नेशनों के लिए काफी महत्वपूर्ण और काफी जरूरतपूर्ण होता है। वहीं पे दोस्तों, इन डॉर्नियर एयरक्राफ्टों को लेके ये भी बताया जा रहा है कि इन एयरक्राफ्टों को इस तरीके से बनाया गया है कि ये खराब से खराब वेदर कंडीशन में और इवन हर तरीके के वेदर कंडीशन में ऑपरेट हो सके, जिससे कि डॉर्नियर एयरक्राफ्टों को लेके साल भर मतलब 365 दिन इस्तेमाल करने का संभावना जहाँ पे है तो वहीं पे bayraktar tb2 जैसे अनमैन एरियल व्हीकल जहाँ पे एक सर्वेलेंस ड्रोन है तो वहीं पे इस कारण के वजह से ना ये कार्गो लिफ्टिंग का काम को अंजाम दे सकता है और ना ही इन एयरक्राफ्टों के द्वारा पेशेंटों को एक आइलैंड से दूसरे आइलैंड तक ले जाया जा सकता है। और दोस्तों, डॉर्नियर एयरक्राफ्ट को लेके ये भी दावा किया जाता है कि ये जो एयरक्राफ्ट है ये बेहतरीन इलेक्ट्रॉनिक काउंटर मेजर और एयर डिफेंस कैपेबिलिटी से लैस है, जो इस तरीके के लाइट ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों में ज्यादातर देखा नहीं जाता है।
और दूसरी तरफ दोस्तों आप लोगों को ये भी बता दूं कि भारत की तरफ से डोनियर एयरक्राफ्टों को लेके मालदीव को काफी अधिक मदद किया गया और पिछले कुछ सालों से डोनियर एयरक्राफ्टों का उपयोग मालदीव में होने के कारण एक तरीके से मालदीव के पास डोनियर एयरक्राफ्टों को लेके इंफ्रास्ट्रक्चर और मेंटेनेंस को लेके भी सुविधाएं था। लेकिन ये जो Bayraktar TB two unmanned aerial व्हीकलों को मालदीव की तरफ से खरीदा जा रहा है, फिलहाल इसे लेके मालदीव के पास कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है और ना ही इन एयरक्राफ्टों को मेंटेन करने के लिए कोई सुविधाएं है। ऐसे में दोस्तों अगर ये सुविधा मालदीव के पास आ भी जाता है तब भी इसके लिए मालदीव को एडिशनल खर्चा करना पड़ेगा। और आप लोगों को पता ही होगा कि मालदीव के जो इकोनॉमिकल कंडीशन है वो उस तरीके का नहीं है कि तुरंत ही इतना बड़ा खर्चा कर सके। हालांकि दोस्तों अगर मालदीव एक खर्चा कर भी लेता है तब भी एक तरीके से आप कह सकते हैं कि ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए मालदीव को कुछ और सालों तक इंतजार करना पड़ेगा और तब तक मालदीव के जो जरूरत है वो आइदर डोनियर एयरक्राफ्टों के द्वारा ही पूरा किया जाना है या फिर इन जरूरतों को ऐसे ही रख दिया जाएगा जिससे कि मालदीव के साधारण लोगों को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। और इन्हीं कारणों की वजह से कई सारे एक्सपर्टों का मानना यह है कि बायरक्टर TB two ड्रोनों के मुकाबले में जो डोनियर टू टू एट एयरक्राफ्ट है ये मालदीव के लिए एक बैलेंस सॉल्यूशन प्रोवाइड कर सकता है, खास करके वर्सिलिटी, ऑल वेदर कैपेबिलिटी और सर्च एंड रेस्क्यू मिशन के साथ साथ ट्रांसपोर्ट कैपेबिलिटी होने के कारण मालदीव जैसे देश जिसका की मैरीटाइम रिक्वायरमेंट काफी अधिक है वो डोनियर एयरक्राफ्टों से जो सुविधाएं ले सकता है वो सुविधाएं कभी भी bayraktar TB two drone provide नहीं कर पाएगा। वहीं पे एक्सपर्ट्स की तरफ से ये भी माना जा रहा है कि अगर डोनियर एयरक्राफ्टों को हटा के उसके जगह में मालदीव की तरफ से बायरक्टर TB two जैसे ड्रोनों को इस्तेमाल करने का कोई इरादा बनाया जा रहा है तो ये संपूर्ण रूप से एक पॉलिटिकल डिसीजन हो सकता है, जिससे कि मालदीव को आने वाले समय में कई तरीके के मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। और ऊपर से अगर बायरक्टर TB two ड्रोनों को भी देखा जाए तो ये छोटे आकार का ऐसा ड्रोन है जो कि लॉन्ग रेंज में भी काम नहीं कर सकता है, जिसका सिंपल मतलब यह है कि मैरीटाइम सिक्योरिटी के लिए डोनियर एयरक्राफ्ट जो काम कर सकता है वो बायरक्टर TB two कभी नहीं कर पाएगा। बेसिकली दोस्तों मालदीव के जो नए प्रेसिडेंट है उनके द्वारा भारत विरोधी गतिविधियों को चाइना के श्रेय पे अंजाम दिया जा रहा है और इससे किसी और को नहीं बल्कि चाइना को ही फायदा होने वाला है और नुकसान भारत को नहीं बल्कि मालदीव के साधारण लोगों को ही होने वाला है। अब दोस्तों एक तरफ जहां पे मालदीव की तरफ से जो डिसीजन लिया जा रहा है वो आने वाले समय में मालदीव के लिए पैर पे कुल्हाड़ी मारने जैसा होगा, तो वहीं पे दूसरी तरफ इंडियन आर्म फोर्सेस को और मजबूत करने के लिए एक आइकॉनिक और बहुत ही रेनाउंड हथियारों को भारत में जल्द ही प्रोड्यूस करना शुरू कर दिया जाएगा। दोस्तों मैं यहाँ पे जिस हथियार का जिक्र कर रहा हूँ असल में वो काफी खतरनाक तरीन और काफी सोफिस्टिकेटेड हथियार है, जिसे कि कार्ल गुस्ताव रिकॉइललेस गन कहा जाता है। और कुछ रिपोर्टों के मुताबिक हाल ही में ही इन हथियारों को भारत में मेक इन इंडिया इनिशिएटिव को बढ़ावा देने के लिए निर्माण करने को लेकर एक समझौता के ऊपर हस्ताक्षर हुआ है। बेसिकली आप लोगों को बता दूं कि पिछले कुछ सालों से इंडियन आर्म फोर्सेस को लगातार मॉडर्नाइज किया जा रहा है और दोस्तों इस मॉडर्नाइजेशन के लिए हथियारों को डायरेक्टली खरीदा नहीं जा रहा है बल्कि गवर्नमेंट की तरफ से मेक इन इंडिया इनिशिएटिव और आत्मनिर्भर भारत के संकल्प को उठाया गया है, जिसके कारण अब जिन हथियारों को खरीदा जा रहा है उसे भारत में ही प्रोड्यूस किया जा रहा है। और दोस्तों इसी इनिशिएटिव के अंतर्गत बताया जा रहा है कि 25 मई दो के दिन स्वीडन के साफ ग्रुप की तरफ से अपने कार्ल गुस्ताव एम फोर वेपनों को भारत में प्रोड्यूस करने को लेकर एक डील के ऊपर हस्ताक्षर किया गया है और 25 तारीख के दिन इसके बारे में जानकारी पब्लिक को दिया गया। अब दोस्तों ये जो कार्ल गुस्ताव गन है या फिर कहे तो रिकॉयलेस हथियार है, ये असल में एक मल्टीपर्पज शोल्डर फायर ऐसा गन है जिसे कि easy to use, easy to maintenance और मल्टीपर्पज गन कहा जाता है। मतलब इसे कई तरीके से उपयोग किया जाता है, जिन कारणों के वजह से दुनिया के बड़े बड़े देश और बड़े बड़े मिलिट्रियों के द्वारा कार्ल गुस्ताव को अपना पहला पसंद माना जाता है। और शायद इन्हीं कारणों के वजह से दशकों से इंडियन आर्म फोर्सेस की तरफ से भी इन कार्ल गुस्ताव हथियारों का उपयोग किया जा रहा है। लेकिन अब स्वीडन के साफ ग्रुप की तरफ से निर्माण किया हुआ इन हथियारों को, मतलब इन आइकॉनिक हथियारों को भारत में ही खाली प्रोड्यूस नहीं किया जाएगा, बल्कि भारत में जो हथियार बनने जा रहा है वो असल में कार्ल गुस्ताव के सबसे मॉडर्न और सबसे एडवांस वेरिएंट है। दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को यह भी जान के रखना चाहिए कि कार्ल गुस्ताव हथियारों का निर्माण वर्ल्ड वॉर टू समाप्त होने के तुरंत बाद ही किया गया था और 1948 से साफ ग्रुप की तरफ से इसका निर्माण किया जा रहा है। और इसके जो सबसे मॉडर्न वेरिएंट मतलब एम फोर वेरिएंट है, इसे आज से करीब करीब 10 साल पहले मतलब साल 2014 में ही बनाना शुरू किया गया था। रिपोर्ट के मुताबिक इसके जो एम फोर वेरिएंट है वो केवल मात्र 6 किलो 600 ग्राम वजन का है और ये 84 मिलीमीटर के एक रिकॉइललेस गन है जिसका लंबाई करीब करीब 950 मिलीमीटर या फिर कहे तो 37 इंच है। वहीं पे दोस्तों ये जो कार्ल गुस्ताव हथियार है इसे चलाने के लिए ऑर्डिनरी तो दो क्रू मेंबर का जरूरत होता है, पर अगर काफी ट्रेन क्रू मेंबर हो और इन गनों को चलाने में अभ्यस्त हो तो एक ही क्रू मेंबर के द्वारा भी इन गनों को चलाया जा सकता है। और यहाँ पे दोस्तों आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि इन हथियारों का उपयोग कई तरीके से किया जा सकता है, मतलब टैंक बख्तरबंद गाड़ियों के खिलाफ तो किया जा सकता ही है, साथ में फिक्स्ड पोजीशन को भी न्यूट्रलाइज करने में या दुश्मन के बंकर्स को तबाह करने में भी इसे इस्तेमाल किया जा सकता है। और इन गनों को अगर एक बेहतरीन क्रू मेंबर के द्वारा इस्तेमाल किया जाता है तो कम से कम छह राउंड एमुनेशन को एक मिनट में दागा जा सकता है, मतलब ये रैपिड फायर कैपेबिलिटी में भी है। वहीं पे आप लोगों को ये भी बता दूं कि कार्ल गुस्ताव हथियारों को अगर मूविंग व्हीकलों के खिलाफ इस्तेमाल किया जाता है तो इसकी इफेक्टिव फायरिंग रेंज करीब करीब साढ़े तीन सौ से लेकर चार सौ मीटर है, जबकि अगर स्टेशनरी व्हीकल के ऊपर मतलब एक जगह में खड़े व्हीकल के ऊपर इसका उपयोग किया जाता है तो 500 मीटर के डिस्टेंस से ये व्हीकल को तबाह कर सकता है। स्मोक और हाई एक्सप्लोसिव राउंड को अगर दागना है तो एक किलोमीटर के डिस्टेंस से ये आसानी से ऐसे एमुनेशन को दाग सकता है, जबकि अगर इसमें rocket booster laser guided ammunition का उपयोग किया जाता है तो ये ढाई किलोमीटर दूर से भी टारगेटों को न्यूट्रलाइज कर सकता है। और दोस्तों इन गनों के इन्हीं कैपेबिलिटीज को देखते हुए बड़े मात्रा में जहां पे इंडियन आर्मी के तरफ से ऑलरेडी इन गनों को खरीदा गया है, तो वहीं पे माना जा रहा है कि मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंतर्गत भारत में इन गनों को निर्माण करने के बाद आर्मी की तरफ से और अतिरिक्त मात्रा में ऐसे गनों को जहां पे खरीदा जाएगा तो वहीं पे संभावना ये भी है कि इन गनों को भारत में निर्माण करके अन्य देशों को भी एक्सपोर्ट किया जाए। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि कार्ल गुस्ताव हथियारों को भारत में निर्माण करना कितना बड़ा डिसीजन है, कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त, किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।